आप देख सकते हो कि भाई मेरे पास एक पीले वाला multimeter है और जो भाई repairing का नया नया काम सीखते हैं वो भाई भी शुरू में इसी multimeter का यूज़ करते हैं, क्योंकि ये multimeter मार्केट में इजीली और सस्ता मिल जाता है। अब देखिए फ्रेंड, इस multimeter के अंदर प्रॉब्लम क्या आ रही है, ये मुझे गलत रीडिंग बता रहा है। जब आप इसे डीसी वोल्ट चेक करो या एसी वोल्ट चेक करो, दोनों के अंदर ये गलत रीडिंग बता रहा है। चलिए एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ किस तरीके से गलत रीडिंग बता रहा है, उसके बाद फिर कैसे इसे फिक्स करना है वो भी बताऊंगा। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से मैं multimeter को जचा लेता हूँ ताकि आप स्क्रीन में सारी चीज़ें देख पाओ। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, मेरे पास एक लिथियम आयन बैटरी है और ये बैटरी सभी को पता होगा कि ये बैटरी हमारी 3.7 वोल्टेज की होती है। तो यहाँ पे चलिए मैं इसकी वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ कि कितनी वोल्ट ये multimeter हमें शो कर रहा है। तो यहाँ पे इसकी दोनों प्रोब से हम वोल्टेज चेक करेंगे। ये देखिए एक प्रोब को मैंने यहाँ पे लगाया, दूसरी को यहाँ पे लगा रहा हूँ। तो आप देख सकते हो फ्रेंड कि ये 3.7 वोल्टेज की बैटरी है जो कि फुल चार्ज होने के बाद 4.2 वोल्ट तक शो करती है multimeter के अंदर। लेकिन यहाँ पे ये कितनी वोल्ट शो कर रहा है, 5.56 के आसपास वोल्टेज शो कर रहा है। इसका मतलब भाई ये गलत बता रहा है रीडिंग। अब इसी तरीके से मेरे पास एक 9 वोल्टेज की बैटरी है। ये देखिए 9 वोल्ट की बैटरी, इसके ऊपर लिखा भी हुआ है। इस बैटरी की वोल्टेज मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ कि कितनी वोल्ट यहाँ पे ये शो कर रहा है। तो आप देख सकते हो फ्रेंड कि ये जो 9 वोल्टेज की बैटरी है इसे तेरह पॉइंट इकहत्तर बहत्तर के आसपास शो कर रहा है। तो ये तो हो गई बैटरी की बात। अब हम बात कर लेते हैं एसी वोल्ट की। तो देखिए मेरे पास ये एक्सटेंशन बोर्ड है। मेरे स्टूडियो में फ्रेंड लगभग 240 वोल्ट से ज़्यादा कभी भी वोल्टेज नहीं आती। अब यहाँ पे देखिए इस multimeter से हम वोल्टेज चेक करते हैं कि कितनी वोल्ट ये शो कर रहा है। तो इसके लिए हम multimeter को यहाँ पे एसी साइड में सेट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए एसी 750 वोल्ट पे मैंने सेट कर लिया है। अब देखते हैं कि ये मीटर कितनी वोल्ट हमें यहाँ पे शो कर रहा है एसी। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे जो वोल्टेज आ रही है तीन सौ सतहत्तर अठहत्तर के आसपास दिखाई दे रहा है। आपको भी पता होगा फ्रेंड कि अगर इतनी ज़्यादा वोल्टेज आएगी तो जो ये लाइट वगैरह मैं यूज़ कर रहा हूँ अपनी स्टूडियो लाइट, ये सारी फूक जाएंगी इतनी ज़्यादा वोल्टेज में, क्योंकि जो ये लाइट होती है इनकी मैक्सिमम कैपेसिटी कितनी होती है 240 वोल्ट तक, ठीक है। तो उससे ज़्यादा अगर मिलेगी तो लाइट वगैरह ख़राब हो जाएगी। तो इस तरीके से फ्रेंड ये डीसी वोल्ट भी गलत बता रहा है, यानी अगर हम इससे कोई डीसी वोल्टेज चेक करते हैं, बैटरी चेक करेंगे, उसकी भी वोल्टेज गलत बता रहा है, और एसी सप्लाई की वोल्टेज चेक करते हैं तो वो भी गलत बता रहा है। तो ये प्रॉब्लम हो किस वजह से रही है और ठीक कैसे करना है वो मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए फ्रेंड, इस multimeter को अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे क्या है कि एक बैटरी का यहाँ पे सिंबल आपको दिखाई दे रहा होगा। ये देखिए यहाँ पे एक छोटा सा सिंबल दिखाई दे रहा है, इसमें हमारा माइनस प्लस बना हुआ है। तो अगर आपके multimeter के अंदर ये सिंबल दिखाई दे रहा है तो आप समझ जाओ कि जो आपकी प्रॉब्लम है वो किस वजह से है, वो है हमारी बैटरी की वजह से। तो यहाँ पे चलिए हम इस बैटरी को रिप्लेस करके देखते हैं कि प्रॉब्लम हमारी सोल्व हुई कि नहीं हुई। तो यहाँ पे इस तरीके से इसके पीछे दो पेज लगे होते हैं, इसको मैं खोल लेता हूँ। देखिए ये छोटी-छोटी वीडियो मैं इसलिए बनाता हूँ क्योंकि काफ़ी सारे ऐसे भाई हैं जो कि पहली बार शायद इस multimeter को यूज कर रहे होंगे या फिर पहले उनको इसका कोई आइडिया नहीं होगा, तो वो परेशान हो जाते हैं कि यार ये क्या हो रहा है। तो इस वजह से मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि उन भाइयों को हेल्प मिल जाए जो पहली बार ये multimeter यूज कर रहे हैं और उनके साथ ये प्रॉब्लम आ रही है। तो इसके अंदर देखिए फ्रेंड, ये हमारी एक बैटरी लगी है नाइन वोल्टेज की, तो इसको हमें क्या करना है, इस तरीके से सिर्फ निकालना है। और इसकी जगह पे देखिए फ्रेंड, ये बिल्कुल सही बैटरी है जिसके अंदर ये बारह तेरह वोल्ट दिखा रहा है। तो इस बैटरी को हम इसके अंदर लगाएंगे। तो इसके अंदर आपको प्लस माइनस देख के लगाना है। ये कैसे आपको पता चलेगा, तो यहाँ पे देखिए ये हमारा प्लस का यहाँ पे बना हुआ है सिंबल, ये माइनस का बना हुआ, उल्टा मत लगा देना क्योंकि स्प्रिंग यहाँ पे सेम लगी हुई है। तो यहाँ पे आपको देख लेना है, जैसे कि इसके अंदर ये हमारा प्लस है, ये माइनस है, तो ये इस तरीके से लगेगी। अगर आप इस तरीके से लगाओगे तो ये लग जाएगा लेकिन उल्टा हो जाएगा, और अगर उल्टा आपने गलती से लगा दिया तो multimeter हमारा खराब हो सकता है। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। देखिए मैं इस तरीके से इसको लगा रहा हूँ, ये मैंने लगा दिया और उसके बाद ये जो इसका कवर है इसको हम दोबारा से यहाँ पे लगा देंगे। सेम उसी तरीके से हमें लगाना है। ये देखिए इस तरीके से इसके पेज को हम लगा देंगे और फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि जो हमारी प्रॉब्लम है वो यहाँ पे ख़त्म हुई कि नहीं हुई। सब कुछ मैं आपको लाइव दिखा रहा हूँ क्योंकि ये प्रॉब्लम भाई कभी भी किसी के साथ भी आ सकती है, तो ये आपको पता होना चाहिए। अगर आपको पता है तो मुझे comment करके ज़रूर बताना कि ये प्रॉब्लम आपको पहले से पता थी, और नहीं पता थी तो भी मुझे comment करके बताना कि सर हमें ये आज पता चला है। तो ये चीज़ें मैंने यहाँ पे पेज को टाइट कर दिया है। अब देखिए फ्रेंड, यहाँ पे क्या है कि multimeter को जब हम ऑन करते हैं तो कोई भी बैटरी का यहाँ पे लोगो यहाँ पे नज़र नहीं आ रहा, जो कि पहले नज़र आ रहा था। अब यहाँ पे हम दोबारा से वोल्टेज को चेक करेंगे तो देखते हैं कि अब ये कितने वोल्ट बता रहा है। तो ये जो बैटरी है लगभग साढ़े पाँच वोल्ट के आसपास बता रहा था। अब इसे हम दोबारा से चेक करेंगे तो आप देख सकते हो फ्रेंड 4.67 के आसपास वोल्टेज आ रही है। अब ये इसकी करेक्ट वोल्टेज है। इसी तरीके से यहाँ पे हम ये जो नाइन वोल्टेज की बैटरी है इसको देख लेते हैं। ये डाउन हो चुकी है वैसे तो, देखते हैं कितने वोल्ट इसके अंदर आ रही है। इसको हम देखते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो फोर पॉइंट छियासी के आसपास वोल्टेज है। इसी वजह से ये multimeter हमें गलत रीडिंग बता रहा था। तो बैटरी की वजह से प्रॉब्लम आती है। अब चलिए एसी वोल्ट को चेक कर लेते हैं कि कितनी वोल्ट यहाँ पे आ रही है फ़िलहाल। तो चलिए इसको हम देख लेते हैं कितनी वोल्ट आ रही है। तो आप देख सकते हो फ्रेंड कि यहाँ पे जो वोल्टेज आ रही है दो सौ बत्तीस तैंतीस के आसपास आ रही है। और अभी जब हमने बैटरी को रिप्लेस नहीं करा था तब यहाँ पे ये तीन सौ साढ़े तीन सौ के आसपास वोल्टेज शो कर रहा था। तो जब भी आपके किसी भी पीले वाले multimeter के अंदर ऐसी प्रॉब्लम आए तो सबसे पहले आपको लोगो देख लेना। अगर लोगो यहाँ पे आ रहा है तो आप समझ जाओ कि सौ परसेंट उसके अंदर बैटरी की ही प्रॉब्लम है। और मार्केट में ये बैटरी आराम से बीस रुपए के आसपास मिल जाती है। आप इसे निकाल के दूसरी बैटरी को लगा दो, आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। तो चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।